नमस्कार, साथियों, ये साल 2023 का पहला रोजगार मिला है, 2023 की शुरुवाप्त उजवल भविश्की नई उमीदों के साथ हुई है, ये उन 71,000 परिवारों के लिए खुशियों की नई सौगार लेकर आया है, जिनके सदस को सरकारी सेवा करने का आउसर मिला है, मैं सभी युवाओं और उनके परिवारों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, आज का ये आयोजन सिर्फ सफल उमिदोरों में ही नहीं, बलकि करोडों परिवारों में आशा की नई किरन का संचार करेगा, आने वाले दिनों में लाखों और परिवारों को सरकारी नोकरी में नियूक्ति मिलने वाली है, केंदर सरकार के साथ ही, NDA और भाजपा सासित राज्यों में भी लगातार रोजगार मेले का सिलसिला चल रहा है, आयूजन किया जा रहा है, कल ही असम सरकार ने रोजगार मेले का आयूजन किया था, मुझे पताया गया है का आने वाले कुछी समय में मत्रप्रदेश, उत्तरप्रदेश, महाराष्टर और उत्राखन जैसे अनेक राज्यों में रोजगार मेले होने वाले हैं, निरंतर हो रहें ये रोजगार मेले, अब हमारी सरकार की पहचान बन गए है, ये दिखाता है कि किस तरह हमारी सरकार जो संकल्प लेती हैं, उसे सिद्ध करके दिखाती हैं, आपको याद होगा, पिछले साल धंते रस के पामन अवसर पर पहले रोजगार मेले का आयोजन हुआ था, आज मुझे रोजगार मेले में सरकारी सेवा पाने वाले कुछ युवा साथियों से बातित करने का भी मोका मिला, उनके चहरे पर खुशी और संतोस का भाव साफ दिख रहा है। उनमें से जादा तर बहुत ही सामान्य परिवार के सदस्य हैं। और उनमें कई ऐसे हुआ हैं जो पूरे परिवार में पिछली पांच बिड़ी में सरकारी सेवा, सरकारी नोकरी पाने वाले परिवार के पहले सदस्य हैं। उन्हें खुशी सिर्फ इत बात की नहीं है कि उन्हें सरकारी सेवा करने का सरकारी नोकरी करने का मोखा मिला है। उन्हें इस बात का भी संतोष है कि पारदर्ची और स्पष्ट भरती प्रक्रिया होने की वज़े से उनकी योग्यता का सम्मान हुआ है। आप सबने भी इस बात को मैसूस किया होगा कि भरती प्रक्रिया में व्यापक बढ़लाव हुआ है, केंद्रिय सेवाओं में भरती प्रक्रिया पहले की तुल्ना में जादा स्ट्रीम लाइन और टाइम बाउंड हुई है साथियों, आज आप भरती प्रक्रिया में जिस पार्दर सीता और जिस रप्तार को देख रहे हैं, वो सरकार के हर काम में दिख रहा है एक समय था, जब नियमित तौर पर होने वाले प्रमोशन में भी अलग-अलग वजहों से अर्चने आ जाती थी हमारी सरकार ने अलग-अलग विवादों को निप्टारा किया कौड कचरी के भी मामले धेर सारे होते हैं लंबे समय से रुके हुए प्रमोशनों को वहाल करने की प्रतिवद्दता दिखाई पारदर्शी तरीके से भरती और पदोन्नती युवाओं में भरुसा जगाती है ये पारदर्शी ता उन्हें बहतर तैयारी के साथ कंप्रिडिशन में उतरने के लिए फ्रेरित करती है हमारी सरकार इसी दिशा में निरंतर काम कर रही है साथियो आज जिने नियुक्ति पत्र मिला है उनके लिए ये जीवन का एक नया सफर है सरकार का एक एहम हिस्सा होने के नाते विख्सीद भारत की यात्रा में आपकी सक्रिय भागिदारी रहेगी विशेश जिम्मेवारी रहेगी आप में से जादातर लोग सरकार के प्रतिनिती के तौर पर सीधे लोगों से जुडेंगे आप में से हर कोई अपने तरीके से लोगों के जीवन को प्रभावित करेगा आपने सुना होगा व्यापार कारोबार के दुनिया में कहा जाता है कि कंजुमर इस आलवेज राइट वैसे ही साथन व्यवस्ता में हमारा मंत्र होना चाहिए सिटिजन इस आलवेज राइट वही भावना हमारे भीतर की सेवा प्रभूति को और ताकत देती है आपको यह कभी भूलना नहीं चाहिए कि जब आप सरकार में नियूक्त होते हैं तो उसे गवर्मेंट सर्विस कहा जाता है जॉब नहीं कहा जाता अगर प्रावेट में जाते हैं तो कहते हैं जॉब करते हैं सरकार में आते हैं तो कहते हैं सेवा करते हैं अगर आप सेवा भाव को मन में रखकर इन 140 करोड मेरे देशवासियों की सेवा करना इतना बड़ा सोभाग्य मिलेगा जीवन में एक अउसर मिला है और उस भाव से हम काम करेंगे तो इसका लोगों पर सकारात्मक असर पड़ेगा और आपको भी अपने काम में आनंद आएगा आपने अभी देखा कि सरकारी सेवा पाने वाले कई हमारे करमचारी साथी करमयोगी बंधू अनलाइन ट्रेनिंग ले रहे हैं डिजिटल ट्रेनिंग प्रेटफॉर्म आई गौट करमयोगी से उन्हें बंधू की तैयारी के लिए मदद मिल रही है अफिशल ट्रेनिंग प्रोग्राइम से अलग इस प्लेटफॉर्म पर और भी कई कोर्सिस हैं जो आपकी व्यक्तिकर्शंता बढ़ाने में आपके व्यक्तित्व के विकास में आपकी सोचने की गहराई में उत्तरोत्तर प्रगति होती हैं लाब होता है मुझे विश्वास हैं कि सेल्फ लर्निंग थ्रू टेक्नलोजी ये आज की पीडि को मिला हुआ आउसर है इसो जाने मत देना जीवन में लगातार चिकते रहने की ललक ही हम सब को आगे बढ़ाती है और मैं हमेशा कहता हूँ मैं मेरे भीतर की विद्यार्थी को कुभी मरने नहीं देता हूँ आप भी कहीं पर भी पहुंचे आप लगातार कुछ लोकुछ सिखते जाईए जो आपती क्षमता बढ़ाएगा जिस इंस्टिटूर से आप जुड़े हैं उसकी क्षमता बढ़ाएगा और इन समका प्रयाँ से ही भारत की खमता बढ़ेगी बदलते हुए भारत में तेजी से आगे बढ़ते हुए भारत में रोजगार और स्वरोजगार के अवसर लगातार बन रहे हैं और जब विकास तेज होता है तो स्वरोजगार के अवसर अंगिनत मात्रा में बढ़ने लगते हैं जो आज भारत अनुभव कर रहा है अस्वरोजगार का अक्षेत्र बहुत आगे बढ़ रहा है पिछले आट वरसों में ग्यापक्स तरपन इंफ्रास्रेक्टर के विकास से रोजगार के लाखों अवसर बने हैं इंफ्रास्रेक्टर में सोला करो का निवेश रोजगार के अपार संभावनाओं के द्वार खोल रहा है आप जानते हैं कि जब एक नई सड़क बनती है तो उसके आजपास कैसे रोजगार की भी नई राह बनने लगती है उसी सड़क के किनारे नई बजार खड़े हो जाते हैं तमाम तरह की दुकाने खुल जाती है सड़क होने की वज़े से किसानों के उत्पाद आसाने से बाजार तक पहुँचने लगते हैं इसी तरह जब कोई जगह नई रेलिवे लाइन से कनेक्ट होती है तो वहां का बाजार सम्रुद्ध होने लगता है आवाजाही की सुविदा होने की वज़े से परेटन का भी विस्तार होने लगता है और इस तरह के हर विस्तार में रोजगार की नई संभावनाएं मौजूद होती है आज भारत नेट प्रोजेक्ट के जरिये हर गाउं तक ब्रॉडबेन कनेक्टिविडी पहुँचाई जा रही है जब हम गाउं को इंटरनेट के जरिये बाकी दुनिया से जोडते हैं तो इस से भी रोजगार के नए आउसर बनने लगते हैं टेक्नोलोजी को ना समझने वाला व्यक्ति भी ये जानता है कि पहले जिन कामों के लिए भागदोर करनी पड़ती थी वो अब मोबाइल या कम्पूटर पर एक क्लिक में हो जाता है हम देखते हैं कि इस सुभिधा का लाब लेने के लिए कई बार वो टेक्नोलोजी के किसी जानकार की मदद चाहता है और सामान ने मानवी की इसी जरूरत से रोजगार की नई नई संभावना ही पैदा हो रही है आज गाउं कस्बों या शहरों में भी ऐसे एंट्रेप्रनर्स दिख जाएंगे जो लोगों को ओनलाइन सेवाएं देने में अपना एक नयाक्षेत्र खोल करके काम आगे बढ़ा रहे हैं आज भारत के छोटे छोटे शहरों में लोग जिस तरह स्टार्ट अप शुरू कर रहे हैं वो अपने आप में नई PD के लिए आकर्शन का केंदर बना हुआ है आत्मभी स्वास का केंदर बना हुआ है और स्टार्ट अप की सफलता ने युवाश शक्ती के सामर्थ की एक दुनिया बर में पहचान कड़ी की है थाथियों आप में से जानदातर नौजवान बेटे बेटे हां बहुत ही सामान्य परिवार से आए हैं यहां तक पहुंचे के लिए आपने कड़ी मेहनत की है स्थाई भाव से 140 करोड देश्वासियों की सेवा करने का आउसर मिला है लेकिन अपने अंदर उस भावना को हमेशा जिन्दा रखे जिसने आपको यहां तक पहुंचेने के लिए प्रेरित किया था हमेशा सिखते रहें हमेशा अपनी स्कील्स को अपग्रेड करते रहें और आगे बढ़ने की कोशिश करते रहें मेरी तरब से आपको बहुत बहुत शूप कामनाय हैं आप तो सफल हो लेकिन हमारा देश भी सफल होना चाहिए आप आगे बढ़ें लेकिन हमारा देश भी आगे बढ़ना चाहिए और देश को आगे बढ़ाने के लिए आपको भी आगे बढ़ना है देश को आगे बढ़ाने के लिए आपको भी समर्त होना है सक्षम होना है निरंतर आप अपना विकास करते चलिए और आपको मिली हुई जिम्मेवारी को भी बहुत ही बख्खुवी निभाते रहिए यही मेरी आपको बहुत बहुत शुक्ताम रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने वीडियो कॉन्फेंसिंग के सरी रोजकार मेले का आखास किया और आज देश में 30